लक्षय प्रोपर्टी यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है जैसे कि आप सभी को पता है लक्षय प्रोपर्टीज की टीम रोतक सीटी के अंदर सभी परकार की प्रोपर्टीज की वीडियो बना करके जैसे कि residential sector, commercial sector, industrial sector और agriculture land सभी परकार के जो sale में properties आती हैं उनकी वीडियो बना करके अपने इस YouTube चैनल के माचम से आप तक पहुचाने का काम करती हैं जिससे आप सभी को ये सुधा मिल सके कि आप धर बैठ कर ground look देख सकते हैं जो property आपके requirement में आती है उसकी वीडियो देख करके हमारे screen पे दिये गए number से contractor के यहां का visit कर सकते हैं जिससे आपको benefit होगा कि आप एक बार में ही अपनी property सेलेक्ट करके और deal को मैचवर करवाने के next step के पहुच सकते हैं लक्षय properties की team आपको रोतक के अंदर fair और quick deal करवाने का काम करती है आप हमारे साथ जूटकर समय और पैसा दोनों की बज़त कर सकते हैं और रोतक के अंदर एक professional त्रीके से हम property की deal करवाते हैं आपके documents और payments की लेंदेन की पूरी responsibility हमारी रहती है हर location की market raise पर आपको deal provide की जाएगी जिससे seller और buyer को कोई भी loss या कोई भी प्रेशानी का शामना नहीं करना पड़ेगा तो आज हम अभी आए हैं HSVP sector 27 रोतक एक residential sector है काफी बड़ा और अच्छी location पर ये sector है दिल्ली, दिल्ली से रोतक road या रोतक to दिल्ली जाने वाले इस man road के उपर ये sector 27 पड़ता है मेरे left hand में रोतक को connectivity और right hand में दिल्ली को connect करता हुआ ये road तो आईए आज sector 27 के आपको सब भी detail प्रोवाइड करते हैं और यहां का ground look भी आपको दिखाएंगे वीडियो के last तक बने रहे हैं लास्ट में हम आपको हर size के float का price भी share करेंगे ये सामने screen पे आप देख सकते हैं sector का entrance और exit point आईए इतना अच्छा यहां पर green दी हुई है और man दिल्ली रोड से connect ये entrance gate आप देख सकते हैं कितना फूसूर्थ यहां पर बनाया गया है ये man entrance के left hand में एक अच्छा green park आपको दिया गया है और right hand side में यहां पर a block है और a block के अंदर बड़े size ये upload है 14 मर लेगे ये first row यहां की देख सकते हैं 12 मीटर रोड के उपर यहां पर काफी सारी कोठिया बन भी चुकी है और कुछ under construction भी है साथ में छोटा सा right hand side में green park भी आपको दिया गया है ये यहां 24 मीटर वाइडर रोड के उपर यहां का entrance दिया गया है इसके left hand में यहां पर commercial market future में डवलोप करके आपको दिया गया सेक्टर का entrance देखिए यहां का entrance इतना अच्छा वाइडर और greeny road आप देख सकते हैं कितनी खुबसूर्थ यहां का view है market की development का काम यहां start हो चुका है आप देख सकते हैं man entrance के left hand में market आपको दी जाएगी और यह right hand side में यहां पर 500 गजगे और 600 गजगे प्लोट आपको दिये गए यहां पर देख सकते हैं यह ब्लोग में काफी सारी कोठिया यहां पर बन चुकी है और under construction भी है future में sector 27 रोग तक का सबसे top का sector होगा क्योंकि यह own दिली रोड के उपर पड़ता है जिससे sector की road connectivity बहुत best बनती है और nearby सारी चीज़ें यहां पर आपको मिल जाती हैं इसे की school है college है education institute है super specialist hospital है इंद्रा लाइक है सभी चीज़ें आपको यहां पर अच्छी connectivity की मिल जाती है सी ब्लोग के अंदर हम आ चुके हैं यहां पर देखिए आप इस sector के अंदर काफी सारे पार्क यहां पर आपको छोटे चोटे डवलोप करके दिये जाएंगे और सी ब्लोग के अंदर यहां पर आपको 160 गज़ के पलोट सेल के लिए मिल जाएंगे इस sector में अगर पलोट साइज की बात करें हम तो 60 गज़, 75 गज़, 100 गज़, 160 गज़, 200 गज़, 200 गज़, 300 गज़, 300 गज़, 500 गज़, 600 गज़, हर साइज में यहां पर पलोट अबले सी ब्लोग के अंदर आप देख सकते हैं, 160 के अंदर काफी सारी कोठिया बन चुकी हैं, कुछ अंदर कंस्टेक्शन हैं, साथ में पारक डवलोप, यह देखिए, इस पोकट के अंदर हमारे पास पलोट सेल में आपको अबलेबल मिल जाएगा, बहुत सूर्थ कोठिया यहा यह सेक्टर का सेंटर रोड है, जो 24 मीटर वाइडर रोड दिया गया है, हमारे राइट हैंड साइड में यह जी ब्लोग है, जिसके अंदर 10 मर लेके और 14 मर लेके, 8, 10 और 14 मर लेके पलोट के साइज दिये गए हैं, काफी बड़ा सेक्टर होने के कान थोड़ा सा समय लगे और अब सेक्टर के बैक साइड में भी हम काफी वाइडर रोड 45 मीटर और 60 मीटर वाइडर रोड आपको देखनों को मिलेगा, जो सीधा यहां से दिल्ली बाइपास को कनेक्ट करता है, वहां से हम आपको दिखाएंगे, यह सेक्टर की बैक साइड गा रोड आप देख सकत से, यह रोड आपको सीधा दिल्ली बाइपास से एक कनेक्टिविटी देता है, डाबल साइड रोड आई, और यह सेक्टर 27 का बैक एंट हेंट रेगा, 24 मिटर वाइडर, हमारे राइट हैंड साइड में या आपको यह रोड सिधा दिल्ली रोड से कनेक्टिविटी देता है हम सेक्टर 27 का आपको ग्राउंड लुक प्रोवाइड कर चुके हैं हर साइज के पलोट आपको हम दिखा चुके हैं यहां की डवलोब्मेंट हम आपको दिखा चुके हैं यहां पर बिजली का, सिवरेज का, वाटर सपलाई का, रोड का, पारक का मोश्टली काम हो चुका है, कुछ काम पैंडिंग है वो अंडर कंस्टैक्शन है तो जो भी सेक्टर 27 के अंदर रेजिदेंशल प्रोपर्टी खरीदना चाता है वो हमारे स्क्रीन पे दिए गए नंबर से संपरक करके सेक्टर का विजिट कर सकते हैं और अपने साइज के अकोर्डिंग यहां पर प्रोपर्टी देख करके फेस टू फेस सेलर से मेटिंग करके अपनी डील कर सकते हैं हम आपको यहां पर फेर और क्विक डील प्रोवाइड करेंगे और मार्केट रेट पर आपको प्रोपर्टी परचेज करवाई जाएगी सेक्टर के अंदर लोन फैसिलिटीज भी एविलेबल है इसके इलावा सेक्टर 27 की रिलेटिड कोई भी आपकी इनक्वारी है आप हमारे स्क्रीन पे दिये गए नंबर से संप्रक करके इनक्वारी ले सकते हैं अभी लास में अगर हम यहां के प्राइज की बात करें अगर सेक्टर 27 के प्राइज की बात करें तो 55,000 रुपे गज से ले करके 70,000 रुपे गज का प्राइज यहां पर है जो location और size के according अलग अलग प्राइज रहेगा सेक्टर 27 का road connectivity road connectivity में किसी भी सेक्टर से कोई मुकावला नहीं है सेक्टर 27 के चारों तरफ से 45 मिटर वाइडर रोड है यह देख सकते हैं आप स्क्रेम बार यह 45 मिटर वाइडर रोड सेक्टर 27 और दिल्ली रोड को connect करता है यह रोड सेक्टर 27 को सीधा दिल्ली बाइपास से connect करता है यह दिल्ली बाइपास की तरफ road connectivity right hand side में सेक्टर 27 और दिल्ली रोड से connectivity और ये आप सेक्टर 25 और जचर रोड से कनेक्टिविटी आपको देखने को मिलती है हमारी वीडियो के से आपको सेक्टर 27 की रोड कनेक्टिविटी, साइज, प्राइज, सभी चीज़ों का आपको आईडिया लग गया होगा तो जो भी परसन, रेजडेंशल सेक्टर 27 रोड तक के अंदर प्रोपर्टी खरीदने के लिए इंट्रेस्टिड हैं वो हमारे स्क्रीन पे दिये गई नंबर से संप्रक करके हम विजिट कर सकते हैं और अपनी फेर डील मैचवर कर सकते हैं वीडियो के अंद तक बने रहने के लिए तैन्यवाद